हुआ है तो नमस्क्कों दोस्तों आज की इस फीडियों में हम लोग बात करने जा रोए एम-ई-क-े-घ्र कॉन ऑने वाला है एंडिया में और देखो निकल के क्या आ रहा है जो जो लैप्टॉप होने वाला है वो Redmi Book 13 होने वाला है जो कि 2019 में चाइना में लांच हुआ था उसको रीब्रेंड करके MI के नीचे ये लाने वाले है ठीक है तो MI का ये लैप्टॉप होने वाला है ना कि Redmi के नाम के अंदर आने वाला है Redmi के नाम के नाम के अंदर आने वाला है MI Book, MI Notebook ऐसे कुछ करके आ सकता है मैं बिल्कुल क्लियर नहीं हूँ कि क्या हो सकता है Redmi Book 13 का रीब्रेंड वर्जन ये इंडिया में लेके आने वाले है शुरू कर लेत इस लैप्टॉप की स्पेसिफिकेशन से देखो यार निकल के आ रहा है कि दो विरिंट में आ सकता है एक तो i5 वाला एक i7 वाला दोनों ही जो प्रोसेसर होने वाला है यार लेटेस्ट 10 जन जिसकी Full HD Plus की डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है एंटी ग्लेर वाली और हां देख भी सकते हैं आपकी डिस्प्ले के बैजल से आपको काफी कम देखने को मिलते है तो screen to body ratio भी आपको काफी अच्छा देखने को मिलते है और इसके अंदर आपको कोई भी webcam देखने को नही वाली है company ऐसा claim कर रही है कि 11 घंटे तक आपकी battery चल जाएगी मतलब अगर आप simple usage कर रहे हो तो 11 घंटे तक अराम से निकल जाएगी यह claim कर रहे है company वाले टीक है और 60% आपका 35 मिनट में charge हो जाएगा जो की काफी अच्छी बात है काफी जाद आपको sleek design देखने को मिलने व देखने को मिलेगा dual-band wifi देखने को मिलेगा और Bluetooth का version 5.0 देखने को मिलेगा दो speakers देखने को मिलेंगे with DTS sound support और हाँ Windows 10 Home Edition pre-installed देखने को मिलेगी और हाँ काफी बंदों यह पुछेंगे क्या आपई दिखाएंगे वह इसके इंडर यह देखो मैं तो कुछ कहने सकता आप पॉप ओप उप किस दिखा दे और मीरको तो नहीं लगता पेमिमな टीशन के वह लैप लानेए थोड़े प्रीमम के टेगरी के लैप भाले हैं इंडीया है घ्यक्रीटीया के दाद की डिखने वाले हैं इसके कर, बॉड़ी की बात क्रीज़ा है तो बॉड़ी यह brace Whilst बनी होगी और मतलब brushed metal finish आपको देखने को मिलेगी जो कि काफी अच्छी बात है मतलब वो देखो एक अच्छा design लेके आएंगे अच्छा आपको quality देखने को मिलेगी और कलर आपको बता है कि moonlight silver आपको देखने को मिलने वाला है तो यह तो थी specifications की बात जो कि मैंने आपको बता दी है इस laptop के regarding ठीक है जो जो निकल के आये था कि Redmi book 13 का rebranded version होने वाला है अपना जो MI का नया laptop इंडिया में आने वाला उसकी मैंने specifications आपको बता दिया कि दो वेरिंट मे 300 रूपीज और जो i7 था ने उनका वो था 55,000 रूपीज का ठीक है तो 55,000 रूपीज के around आपको i7 देखने को मिला था अब यार देखो इंडिया में आपको ये प्राइस तो देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाली है दस तरह के तो टैक्स लग जाएंगे इंडिया मे जब लैप्टोप आएगा तो यार देखो शाओमी इसकी क्या प्राइस रखता है देखो अभी तो मैं बिल्कुल भी कुछ नहीं कह सकता कि वो क्या प्राइस रखने वाले है कुछ महेंगी भी रख सकते है कुछ कम भी रख सकते है हम कुछ भी नहीं कह सकते है इसके बारे म बार में तो 11 जुलाई को आपको लैप्टॉप का लांच इवेंट देखने को मिलने वाला है इंडिया में तो एमाई का नया लैप्टॉप फाइनली 11 जुलाई को आपको देखने को मिल जाएगा ये जो बाते हैं सारी ये यार मारको टिप्स्टर है जो ट्विटर पर इशन अगरवाल भाई उन्होंने शेयर करी है सारी जिनकी सारी लीक्स काफी ज्यादा ओथेंटिक निकल के आती है त नहीं जासे लागी वैडियो कमेंट सेक्शेर में जाके बता सकते हो इस ही वीडियो में इतना यार वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना अगर चैनल को सब्सक्राइब करने साथ बेल एक न को प्रेश चरूरूर चरूर करद ना मैं मिलूंगा आप सबसे उने वीडियो झाल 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 झाल